वक्रतुंड महा काया सूर्य कोटि समप्रभा निर्विग्णम कुरुमे देवा सर्वकानेशु सर्वदा हमारी कहानी शुरू होती है हिमालय के सबसे उची परवत कैलाश परवत से यहां रहते हैं गनेश जी के पिता भगवान शिफशंकर और मा पारवती शिफशी के सबसे बड़े सेवक नन्दी बैल है और उनकी बड़ी सी गणों की सेना है यही से शुरू होती है हमारे प्यारे बाल गनेश जी की कहानी एक बार मा पारवती ने नन्दी से कहा नन्दी मैं नहाने अपने महल में जा रही हूँ जब तक मैं आज्या न दूं किसी को भी महल के अंदर मत आने देना जो आज्या मा थे किसी को अंदरों किसी की कुछ mmm जो पुख कर दोजा है जय हो भोलेनात रास्ते से हटो अंदर जाने दो चमा करें प्रभू माह पार्वती ने कहा है कि किसी को भी अंदर ना आने दें अरे मूर्ख ये आदेश औरों के लिए है मैं तो उनका पती परमेश्वर हूँ परहट के मैं करदा हूँ परुणा झालेनात वाँ प्रिये आप भीतर कैसे आ गए नंदी ने आपको रोका नहीं प्रिये वो मेरा दास है उस बेचारे की क्या मजाल जो मुझे रोके पर मैंने उसे पहरे पर बिठाया था उसे इस तरह मेरी आग्या का अपमान नहीं करना चाहिए था पर मैं तुम्हारा पती हूँ मुझे रोकने का क्या फायदा आपका कहना सही है प्रभू पर नंदी का इस तरह मेरी बात ना मानना धर्म संगत नहीं है क्रोध मत करो प्रिये उसे ख्षमा कर दो वो थोड़ा कम बुद्धी का है हुआ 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 यह नंदी ने ठीक नहीं किया लेकिन वो भी क्या करता है स्वामी भक्त है उसे अपने स्वामी को रोकने की हिम्मत नहीं होई होगी मुझे एक ऐसा गंड चाहिए जो बुद्धी मान हो सास ही हो और मेरी आग्या का पालन करे मैं खुद एक ऐसा गंड बनाऊंगी मैं खुद एक रहाँ व्हाँ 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 की जो आपना चुटक सुपर है तो की जो आपका चाला जुटीड़ जब श्यायरा जुट्टakukan की जुटीछ दोरो आपका टाला जापस्ट कि अम ईुट के लिए भी कुटती है अम नवा शीवाई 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 अम नवाई अम नवा शीवाई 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 उन आया अम नवा शीवाई अम नवाई अम मिन आया अम इस सफेे अम अम आया 7 5 कर दो कि पो कर दो कि दूए तो क कि तूए तो कि अ ए दो कि तूए मैं कि अ नहते हैं हाँ हुआ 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 नहीं हाँ देखो हमें और सतर्क रहना होगा और कहीं भी भो सठना आप लोग सब जान देखिकाना है, शराद सोक अभी वह जो जो पर जाए आँछुप्वद्वग आँछ उठेट, आँछें नुटे यहाँ हम एज़ाँ हम आज़ा, हम आज़ा हम आज़ाँ हम आज़ाँ हम आज़ाँ हम आज़ाँ गणेश, पुत्र गणेश, जी मा, पुत्र गणेश, जी मा, देखो पुत्र, मैं स्नान ग्रव में स्नान करने जा रही हूँ, तुम द्वार पर बैठो, और जब तक मैं ना कहूँ, किसी को भी अंदर मत आने देना, जो आग्यमाते, मैं किसी को भी अंदर आने नी दूँगा, आप निश्चिंत होकर स्नान करें, कहीं खेलने में भूल तो नहीं जाओगे, नहीं मा, आप चिंता ना करें, शमा करें प्रभू, आप अंदर नहीं जा सकते, नन्हे बालक, तुम कौन हो, और मेरा रास्ता क्यूं रोग रहे हो, मैं गौरी पुत्र गनेश हूँ, और माता के आदेश का पालन कर रहा हूँ, उनका आदेश है कि, जब तक वो आग्या ना दे, किसी खोबी भीटर आने ना दिया जाए, गौरी पुत्र, तब तो ये आदेश मेरे लिए नहीं है, क्यूंकि मैं गौरी पती शिवशंकर हूँ, द्वार से हट जाओ बालक, कदापी नहीं, जब तक मा आग्या नहीं देती, मैं किसी को भी भीतर जाने नहीं दूँगा, जिद मत करो नादान बालक, सामने से हट जाओ, ये आसंबव है, देखो तुम मेरे क्रोध को नहीं जानते, रास्ता छोड़ो, वरना परिणाम अच्छा नहीं होगा, परिणाम चाहे जो भी हो, सूरिय पश्यम से निकल सकता है, चंद्रम अपना मार्ग बदल सकता है, पर मैं अपने धर्म के मार्ग से नहीं हट सकता हूँ, मूर्ख पालग, शान्त, शान्त प्रभू, जोटा सा बच्चा है, इसे मैं समझा बुझा कर हटाता हूँ, समझाने से ना माने तुझ जबरदस्ती हटा दो, बालग गणेश, तुम मेरे स्वामी का गुस्सा नहीं जानते, बाते मत बनाओ, हिम्मत है, तुम मुझे हाटा कर दिखाओ, मुझे मत ललकारो बालग, दरपोख हो तुम दरपोख, ऐसी बात है, तुम मेरे स्वामी का सामना करो, आ लेगो है, जर देद स्वामी का सामना करो भाला भ्लाग, मार डाला रे मार डाला सेना पतिगंड अपने रक्षकों के साथ जाओ और उस हठी बालक को हरा दो जो आज्या प्रभू चलो और हाँ अजड़ाँ जड़ाँ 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 अजड़ाँ जड़ाँ जड़ाँ अजड़ाँ और मियाँ जड़ाँ अनर्थ, घोर अनर्थ, भगवान शंकर गुस्से में आकर ये क्या अनर्थ कर रहे हैं? बालक गणेश को प्यार से समझाने के बजाय उसे परास्त करने के लिए गणों की सेना भेजी है? मुझे बीच बचाओ करना पड़ेगा। रुको! ये क्या मुर्खता है? एक अकेले बालक से इतने सैनिक लड़ रहे हो, पीछे हटो! पुत्र गणेश आपको भी इस तरह हट नहीं करनी चाहिए। हट मैं नहीं, पिता जी कर रहे हैं। तुम्हें पिता की आग्या का पालन करना चाहिए। मार्ग से हट जाओ। पिता की आग्या का पालन करूँगा, तो मा की आग्या का क्या होगा? और मा का आदेश मैं कभी नहीं टाल सकता। जिद मत करो, बड़ों की बात मानते हैं, द्वार से हट जाओ। मेरे लिए सबसे बड़ास्तान मा का है, मैं नहीं हटूंगा। इसे युक्ति से हटाना पड़ेगा। अन्यथा, यदि भगवान शंकर को क्रोध हा गया, तो अनर्थ हो जाएगा। देखो बालक, मेरी बात मानोगे, तो तुम्हें पुरसकार दूँगा। पुरसकार का लालच देकर आप मुझे बहलाना चाते हैं, ये आपको शुबा नहीं देता ब्रमदेव। मुझे दिक्षा मत दो बालक, हट जाओ, नहीं तो। अब डराने लगे, परंतु मैं डरने वाला नहीं हूँ। इसे वश्मे करने के लिए बल प्रयोग करना पड़ेगा। तुम्हें दंड देना ही पड़ेगा। इस बालत पर ब्रम्हास्त्र चलाना ठीक नहीं होगा। अगा अग्षण इस बालत बालत भीज़त यह ऑर्फ़ पर्फ़ हुआ हिर्पल हम geben कर दो हाओ कर दो हाँ कर दो नहत कर दो कर दो गोर अनर्थ होने वाला है क्या हो आप रभू आप विचलित क्यों हो गए सब कुशल तो है ना देवी भगवान शंकर का क्रोध चरम सीमा पर है और वो तांडव कर रहे हैं शिव शंकर तांडव कर रहे हैं तब तो अवश्य ही कोई खोर विपत्ती आने वाली है हां हमें जल्द ही उनको शांत करने के लिए कैलाश पर जाना होगा प्रभू मैं भी आपके साथ चलती हैं इसी बहाने बहन पार्वती से भी मिलूंगी कुम अची अँजत कर जए अच्योंच को दो कर याली में भी मिलूंगी कर दोम से अची सेफ। स्वामी ने मेरे पुत्र का वत कर दिया पुत्र गनेश यह अपने क्या किया अप्रार्णात क्रोध में अपने यह पुत्र का वत कर दिया और आप सब देवगर्ण चुप चाप खड़े यह तमाशा देखते रहे किसी को इस नादान बालक पर दया नहीं आए क्या एक नन्य से बालक को हराना इतना जरूरी था कि सभी देवता यहां इकठे हुए है बोलिए आप सब चुप क्यूं है शान्त होगे आपका क्रोद इस नन्य से भालक के प्राण लेकर नहीं हुआ तो मेरे भी प्राण ले लीजिए मुझे अपना पुत्र वापस चाहिए जीवित आपको इसे प्राण दान देना होगा अन्य था मैं भी यहीं प्राण त्याग दूंगे यह आप क्या कह रहें यह देवी मैं न्याय मांग रही हूं मेरा पुत्र निर्दोश था वो मेरे आग्या का पालिन कर रहा था क्षमा करें देवी यह असंभव है तो मेरा जीवित रहना भी असंभव है यदि इसी समय मेरे पुत्र को पुनर जीवित नहीं किया गया तो मैं भी प्राण त्याग दूंगी आपने क्रोध वश अपने ही पुत्र का वत कर दिया भोले नात अब आपको देवी पारवती का आग्रे स्विकार कर बालक गणेश को जीवन दान देना ही होगा अन्यथा उनकी क्रोध की अगनी सारी स्रिष्टी को तहस नहस कर देगी वास्तों में देवी पारवती का आग्रह अनुचित नहीं है क्रोध में आपने जो अनुचित कार्य किया है उसका यही प्राइश्चित हो सकता है भोले नात अंक और त्याग कर देवी पारवती की प्रात्ना स्विकार कीजिए भोले नात यह संभव नहीं है मेरे शस्त्र के प्राहार से जो सर धड़ से अलग हो गया वो फिर से जोड़ा नहीं जा सकता तब तो यह कहीं उपाय है किसी और बालक का मस्तक जो आपके शस्त्र से ना काटा गया हो बालक गनेश के धड़ से जोड़ा जा सकता है सोचने में समय नश्ट मत कीजिए तुरंत अपने गड़ों को आदेश दीजिए जाओ किसी ऐसे बालक का सर लेकर आओ जिसका चेहरा पुतर दिशा में हो और जिसकी मा अपने पुतर की तरफ पीट करके सो रही हो जो आग्या प्रभू देर मत करो अगर समय निकल गया तो ये कभी जीवित नहीं हो पाएगा जो आग्या चलो जो आग्या चलो जो मूर्खो, यह क्या ले आए? प्रभू, आपने जो आदेश दिया था, उसके अनुसार यही एक बालक मिला, हम उसका मस्तक ले आए हैं सोचने का समय नहीं है भोलेनात, इसी मस्तक को जोड़ कर बालक गणेश को जीवित करो कर दो हो टुड़ कर दोडिर कर दोड़राव प्रया थाराव भोले विर आए वां धो होगा ले आए हैं झाल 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 लो देवी ये जीवित हो गया आपने इसे जीवित तो कर दिया प्रभू परन्तु इस रूप में इसे देख कर सब इसका मसा खुडाएंगे चिंतित मत हो प्रिये ऐसा कुछ नहीं होगा मैं इसे वर्दान देता हूँ कि युगों युगों तक लोग इसकी पूजा करेंगे ये अध्भुद्बालक प्रिथ्वी वासियों का कल्यान करेगा मैं इसे वर्दान देती हूँ कि जब भी कोई शुप कार्य होगा तो सबसे पहले गणेश का पूजन किया जाएगा ये बालक विद्ध्या और बुद्धी का दाता होगा हर मंदिल और घर में इसकी स्थापना की जाएगी लोग इसे हमेशा लड़ूओं का भोग लगाएंगे गणेश ये क्या हो रहा है शोर मत मचाओ तुम्हारे पिताश्री योग ध्यान में लीन है उनकी साधना में विख्ण पड़ेगा जो आग्यमा और उनकी चीजों को मत छेड़ा करो वो बहुत क्रोधित हो जाते हैं अलक निरंजन अलक निरंजन प्राणाम आचारिय जिरन जीवी भव मैं तुम्हारे पिता श्री भोलेनात के दर्शन करने आया हूं शमा करे रिशीवर वो योग साधना में लीन है आप उनके दर्शन नहीं कर सकते मैं इतनी दूर से एक बहुत अवश्यक कारेवश आया हूं उनके दर्शन करना अति अवश्यक है उनकी साधना भंग हो तो वो बहुत क्रोधित हो जाते हैं आप फिर कभी पदारिये तुम मतिति का अपमान कर रहे हो बालक मैं बोले नात के दर्शन अवश्यक करूँगा यह असंभव है मुनीवर रे नादान बालक तू परचुराम के क्रोध से परिचित नहीं है मैं धंकियों से नहीं डरता मुनीवर उचित यही होगा कि आप प्रस्तान करें खोर अपमान आज तक देवत्वां में भी इतना साहस नहीं हुआ जो मेरा माग रोके आपके अहंकार का सामना करने का साहस है मुझ में कि आगे मत बढ़िये कि हाँ कि अधा कि अधा कि अधा कि अधा कि अधा कि अधा बहुत है ने तु बलक अब मेरा प्रहार सेंद कर शीव जी के परसे को देखकर गणेश जी ने उसका प्रहार अपने दान्ट पर ले लिया आप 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 हर शुराम शमा करे भोले नाप शमा करें क्रोध में मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है इतना क्रोध आप लोग तपस्वी हैं क्या इसलिए वर्दान मांगते हैं कि अबोध भालोकों पर प्रहार करें मता पार्वती शमा दान दें अवश्य नीतिवस मुझसे यह अप्राध हुआ है शमा माते शमा आपके एक शमा मांगलेने मात्र से मेरे पुत्र का दान तो वापस नहीं जुड़ जाएगा वापस तो नहीं जुड़ेगा माते पर ये टूटा हुआ दान व्यर्थ भी नहीं जाएगा तभी से गणेश जी का नाम एक दंथ भी पड़ गया एक बार सुर्प दमन नाम के एक राक्षस ने अपने कठोर तपस्या से भगवान शंकर को खुश कर लिया प्रफ़ीा प्रफ़ी है प्रफ़ी से लिए जो इए लिएहागा हम तुम्हारी तपस्या से खुश हुए हैं सुर्प दमन मांगो क्या वर्दान मांगते हो जय हो भोलेनात धन्यभाग जो आपके दर्शन हुए मुझे वर्दान दीजिए कि मैं अजय हो जाओं कोई भी मुझे परास्त न कर सके मैं अजय हो गया अब मुझे कोई भी नहीं हरा सकता अब देवतागन बचकर कहां जाएंगे शिप जी के इस बर्दान से देव लोग पर मुसीबत आ गई सुर्प दवन ने देवताओं को हरा कर बंदी बनाना शुरू कर दिया इंडरदिव बड़ी मुश्किय से जान बचा कर भागे रक्षस राज सब देवताओं को बंदी बना लिया है सिर्फ इंडरदिव बच निकले हैं और दक्षिड भारत की पहाड़ियों में जाकर चिप गए हैं उसको भी ठूंड कर बंदी बनाओ मैं कैलाश परवत जा रहा हूं अपने इश्ट देव शंकर जी से मिलने कहां भागे जा रहे हो वरुण देव अगर तुम अपनी भलाई चाहते हो तो रुक जाओ मैं तुम्हें बंदी नहीं बनाओंगा सच तुम भी और देवताओं की तरह बंदी नहीं बनना चाहते तो मेरा एक काम करो काम? कैसा काम? मेरे प्रकोप से डरकर इंद्र दक्षिन भारत में कहीं छुप गया है दक्षिन भारत पासियों ने उसे चुपाकर मुझसे घटारी की है उन्हें इसकी सजा मिलेगी तुम वहां मेख ले जाना बंद कर दो एक बूंत पानी भी वहां ना बरसने पाए सूखे से तड़ पेंगे तो इंद्र को मेरे हवाले कर देंगे जैसा मैंने कहा है वैसा करो वरना तुम भी मैं मजबूर हूँ इस दुस्ट की आग्या माननी ही पड़ेगी झाल कि वरुन देव के प्रकोप से पूरे दक्षिन भारत में सूखा पड़ गया कि वहां की बुरी हालत देखकर रीशी अगस्ते का मन भर आया और वो ब्रम्भा जी को खुश करने के लिए यग्य करने बैठ गये अम् प्रम्धिताप्यो नमसा हाँ अम् प्रम्धिताप्यो नमसा हाँ ये कौन हमारा आखवान कर रहा है अम् प्रम्धिताप्यो नमसा हाँ अम् प्रम्धिताप्यो नमसा हाँ अम् प्रम्धिताप्यो नमसा हाँ नमो ब्रम्मन, नमो ब्रम्मा, नमो ब्रम्मा आपका यज्य सफल हुआ मुनिवत कहिए क्या चाहते हैं प्रणाम ब्रम्हदेव प्रभु आप इस प्रदेश की हालत देख रहे हैं पानी की एक बून नहीं है इंसान पशु पक्षी पेड़ पौदे सब नस्ठ हो रहे हैं आप तुरंद कैलाश परवत पर भगवान शंकर के पास जाएए उनकी जटा से गंगा बहती हैं वही आपकी इच्छा पूरी कर सकते हैं कि जैसी आपकी आज्या प्रभू कि आपकी आपकी एंगा कर ने Sauce कि आपकी एंगा कर दोजरде कर साम पका दो आपकी आपकी अरे मुशक तुमारी तुम मुच्छे बन गई मुझे ठंड लग जाएगी क्या करते हैं प्रभू अरे यह तो रिशी अगस्तिया है यह बहुत ग्यानी सन्यासी है चुप अग्यादी जी प्रभू अब मुनीवर यह जल लेकर दक्षिन भारत जाएंगे क्यों ना हम भी चले मैंने दक्षिन भारत का प्रदेश नहीं देखा है उनसे पूछो वो हमें साथ ले चलेंगे पूछने पर तो कभी नहीं ले जाएंगे हम चुप चाप इनके पीछे पीछे चलते हैं इतनी दूर तक तो मैं ठंक जाओंगा प्रभू आलसी कहींगा चल बड़ा आनन्द आएगा हाँ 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 जुछ व्युक्ज़ जोगे लिगकाना सबसों को जुछ जो जोगे जुछ जुछ झाल झाल लो वहां पशुपक्षी पाने के बगैर प्यासे मर रहे हैं और मुनिवर आराम करने बैठ गए मैं तो थक गया चलते चलते मुनिवर भी थके हुए हैं कहीं सो गए तो ना जाने कितना समय व्यार्थ हो जाए हां परंतो हम क्या कर सकते हैं हां मुझे एक युक्ति सूजी है तू यही बैठ कर तमाशा देख मुझे यही बैद्टे सिर्वार्थ हुए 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 तो जो पर देख देख अरे मुर्क ये क्या किया मेरी सारी मेहनत पर पानी फेर दिया काले मू के राक्षष मैं तुझे श्राब देता हूँ अरे गनेश जी आप शमा करे मुनीवर समय नश्ट हो रहा था इसलिए मैंने आपका कारिया आसान कर दिया वो देखिए धन्य हो प्रभू मुझसे पैचानने में भूल हुई उसके लिए शमा चाहता हूँ नहीं मुनीवर आपने तो प्रित्वी लोग के भलाई के लिए बहुत बड़ा कारिय किया है युगो युगो तक ये कावेरी नदी इसी तरह बैती रहेगी और इसका जल प्रानियों को जीवन दान देगा युगो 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 युगोचर गदान देगा झाल झाल